हेलो बच्चों, नमस्कार। एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए एक प्यारे से कंटेंट के साथ हाजिर हूँ। तो स्वागत है आपका Madhuri Classes में। आज मैं आप सभी को डे time table दूंगी, क्योंकि सभी बच्चों की मांग थी मैम का time table दीजिए, रात का time table दीजिए। तो सभी बच्चों के लिए मैं दिन का time table लेकर आई हूँ और रात का time table भी आपको कल तक मिल जाएगा, ठीक है। तो दिन का time table बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह के प्यारे प्यारे कंटेंट के साथ मैं आपसे मिलूंगी। और वीडियो देखने के बाद अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और जानकारी की चीज़ें मिले तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले देखिए, हम लोग दिन का time table मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, ठीक है। ये दिन का time table है, तो आपको इसमें करना क्या है, सबसे पहले मैंने आपको बताया था किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने से पहले, ठीक है, उसकी प्लानिंग बनाई जाती है। बिना प्लानिंग के कोई भी चीज़ नहीं होती है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको 2023 के लिए टारगेट बनाना होगा, ठीक है, कि आपको आखिर करना क्या है, ठीक है। पढ़ना है, अच्छे मार्क लाने हैं या फिर साठ पैंसठ में ही रह जाना है। तो आपने एक गोल बना लिया, मान लीजिए आपने गोल बना लिया कि आपको कितने परसेंट चाहिए। आपने मान लीजिए आपने 95% का गोल बनाया कि आपको इतने परसेंटेज चाहिए, क्योंकि गोल हमेशा बड़ा रखना चाहिए, ठीक है। इसलिए मैं 95% ली हूँ। आप लोगों को भी यही गोल बनाना है, ठीक है। तो आपने गोल बना लिया। आप स्टडी रूम में, मैंने जैसा आप लोगों को एक बार और भी बताया था, आप अपने स्टडी रूम में फार्मूला का, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के फार्मूला का जो है एक एक चार्ट बनाइए अलग अलग से और उसको स्टडी रूम में लगा दीजिए चार्ट बना के। और मैं आपको बता दूं कि आप 95 जो आप पाना चाहते हैं 2023 में, उसका भी ये class 10th और 12th सब बच्चों के लिए है, तो सभी बच्चे इसको ज़रूर देखें और देखें ही नहीं बल्कि फॉलो करें, ठीक है। ये देखने से वीडियो नहीं होगा बल्कि फॉलो करने से होगा। इस वीडियो में मैंने ऐसा टाइम दिया है कि हर एक बच्चा फॉलो कर सकता है, ठीक है। आपका कोई भी टाइम वैसा मैंने नहीं लिया है जो कोई बच्चा फॉलो ना कर सके, सभी बच्चे इसको फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो पर बने रहें। और आप फार्मूला का जो है, आप सबसे पहले एक चार्ट लगाएंगे 95% का, क्योंकि वो हमेशा आपको मोटिवेट करेगा। अगर आप स्टडी रूम में लगाए हैं, जब भी आप पढ़ने बैठेंगे तो वो आपको मोटिवेट करता रहेगा कि हाँ, इस बार 2023 में आपको यही पाना है, ठीक है। इसलिए ये लगाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर सच में आप अच्छा नंबर गेन करना चाहते हैं तब, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है, फार्मूला का चार्ट बनाना है, उसको लगाना है। 3 चार्ट बनाइए आप, मैथ के फार्मूला का अलग, फिजिक्स का अलग और केमिस्ट्री का अलग, ठीक है। कोई भी स्टडी रूम में आपका लगना चाहिए कि हाँ यार ये स्टडी रूम में है, ताकि फील आए कि हाँ हमको पढ़ना है, ठीक है। ऐसे में कोई भी चीज़ जहाँ पर फील नहीं आता है वहाँ पर पढ़ाई नहीं होती है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको स्टडी रूम सेट करना होगा पढ़ाई करने के लिए। था तो चलिए हम टाइम बताते हैं। 4 बजे उठिए, ठीक है। 4 बजे आप उठेंगे, कहा जाता है सूरज आपको जगाए वो चीज़ सही नहीं है, आप सूरज को जगाओ, यानी कि सूरज को जगाने ऊपर नहीं जाना है, आपको उठ जाना है सूर्योदय से पहले, सूरज के आने से पहले ही आपको उठ जाना है। जब आप चार बजे उठेंगे, सूरज पाँच बजे आता है, इसलिए आप सूरज के आने से पहले उठ चुके हैं, ठीक है। और उसके बाद चार बजे से उठ के आपको क्या करना है, आपको याद करना है जो भी चीज़ें आप शाम को पढ़े हुए हैं या जब भी पढ़े हुए हैं, ठीक है। उसके बाद उसको आपको रिवीजन करना है। चार बजे का इसलिए मैं बोल रही हूँ, चार बजे जो है आपके दिमाग जो होते हैं एक्टिव होते हैं। और आप लोग देखते होंगे कभी-कभी आप सुबह में उठते हैं, कोई सॉन्ग आपके कान में चला जाता है, यानी कि आपके भैया बजाए हुए हैं, आपकी मम्मी बजाई हुई है, सुबह सुबह कोई भी सॉन्ग आपके कान में जाता है, वो आप दिन भर गुनगुनाते रहते हो। तो इसीलिए बोल रही हूँ कि चार बजे उठकर आप अपने सब्जेक्ट को कान में डालिए ताकि वही गुनगुनाइए, ठीक है। इससे आपके जो दिमाग में है वो सारी चीज़ें सेट हो जाएंगी। इसलिए जो भी शाम को पढ़िए उसको सुबह में रिवीजन ज़रूर करिए, ठीक है। और सभी सब्जेक्ट के लिए को छोड़ देते हैं, चलो यार हिंदी तो कर ही लेंगे, एग्ज़ाम आएगा हिंदी कर लेंगे, इंग्लिश भी हो जाएगा, मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री हार्ड है थोड़ा, उसको अभी से पढ़ेंगे। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको आधा आधा घंटा पंद्रह पंद्रह मिनट जैसा भी आपके पास टाइम हो उसको भी देना है, ठीक है। सुबह में रिवीजन करेंगे। मान लीजिए आपको आपके पास अगर ओवर टाइम और भी होगा तो उस तरह से time table बनाएंगे। यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से लिया हुआ है। छः बजे तक, मान लीजिए चार बजे से उठे, छः बजे तक आपने रिवीजन किया सभी सब्जेक्ट के लिए थोड़ा थोड़ा। अगर आपसे इकट्ठे नहीं हो पा रहा है, मान लीजिए कि आप आधा घंटा एक सब्जेक्ट में लग रहा है तो पूरे टाइम नहीं हो पा रहा है, तो अगला सब्जेक्ट कल के लिए रख दीजिए, ठीक। उसके बाद आपने आधा आधा घंटा सभी सब्जेक्ट को याद कर लिया, ठीक है। साढ़े छः से साढ़े सात नित्य क्रिया भी करना ज़रूरी है, उसके बिना उसके बिना भी कोई चीज़ संभव नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप उठेंगे, नहाएंगे, धोएंगे। आपको अगर स्कूल जाना है, ठीक है, अगर आपको स्कूल में कोई भी काम नहीं है, ठीक है, कोई काम नहीं है, मान लीजिए पढ़ाई नहीं होती है आपके कॉलेज में, स्कूल में, तो आप स्कूल मत जाइए। अगर सच में आप अच्छा नंबर गेन करना चाहते हैं फिर अपने टाइम को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा बचाने का प्रयास कीजिए। टाइम को ख़राब मत कीजिए, किसी दोस्त के साथ गपशप करने में, ये सब करने में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत कीजिए, ठीक है। ऐसा करने से आप 95 नहीं पाएंगे, ठीक है, और सत्तर पैंसठ में ही अटक कर रह जाएंगे। तो आपको तो इस गोल को पाना है, ठीक है। 2023 में आपको कंफर्म 95 क्रॉस करना है, तो इसके लिए आपको को त्याग करना भी पड़ेगा, ठीक है। कुछ चीज़ों का त्याग करना पड़ेगा। त्याग में आपकी जो गपशप है उसको त्याग करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप दिन भर पढ़िए, ठीक है, दिन भर पढ़ना नहीं, खेलिए कूदिए, दोस्तों से बातें कीजिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसी time table में उसको भी मैनेज करना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने स्कूल के लिए आपके कोई time table नहीं बनाया है। अगर आप स्कूल जाते हैं फिर तो आप स्कूल गए, तीन बजे तक आपकी स्कूल की वापसी हुई, ठीक है।
अब आपको अगर स्कूल के टाइम पर भी टाइम मिलता है तो उसमें भी आप जो भी सब्जेक्ट के आपको नहीं हो पा रहे हैं उनको आप यहाँ पर भी मैनेज करेंगे, ठीक है। यहाँ सभी बच्चों को 24 घंटे ही मिलते हैं, ठीक है। आपके लिए अलग से कोई समय नहीं है, आपको भी मिले हैं, ठीक है। कहते हैं मौका सबको मिलता है, आपको भी मिला है तो उसका प्रयोग कीजिए, ठीक है, सदुपयोग कीजिए और 95 क्रॉस कीजिए। आप अगर 95 पाएंगे तो हमें भी बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी, ठीक है, क्योंकि हमें भी गर्व होगा कि हाँ कोई बच्चा मेरे time table से पढ़कर 95 क्रॉस किया है, ठीक है। उसके बाद आप लोग 3 बजे घर वापस आ गए, ठीक है। घर वापस आकर खाना खाएं, आराम किया, 3 से 4 बज गया, ठीक है, आपका 3 से 4 बज गया। अब 4 बजे से खेलना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आपका शरीर बढ़िया नहीं रहेगा, बढ़िया से खेलेंगे, ब्लड का सर्कुलेशन होगा, फिर जाके आपके अंदर स्फूर्ति आएगी। तो स्फूर्ति लाना भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए आप कोई भी खेल खेलिए, ठीक है, बैट बॉल खेल लीजिए, कोई भी खेल खेलिए, वो आपके ऊपर है कि आप क्या खेलते हैं, ठीक है। अगर आप स्कूल नहीं जाते हैं फिर आपके पास बहुत टाइम होता है, अगर आप स्कूल जाते हैं फिर टाइम आपके पास ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है। स्कूल जाते हैं वहाँ पर थक जाते हैं, तो मैं इतना ज़रूर कहूँगी अगर आपको स्कूल में कोई भी काम नहीं है, यानी अच्छे से आपके क्लास भी नहीं चलते हैं, तो स्कूल मत जाइए, ठीक है। आप घर पे रहकर मोबाइल से पढ़ाई कीजिए। मोबाइल में सारी चीज़ें, यूट्यूब पर सारी चीज़ें पढ़ाई जा रही, अच्छे अच्छे टीचर हैं, हर एक सब्जेक्ट के टीचर्स हैं, उनसे आप पढ़िए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हिंदी और सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलेंगे। हिंदी स्पेशली आपको यहाँ पर पढ़ाई जाएगी, तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ से पढ़ लीजिए, ठीक है। और स्कूल जाना अगर ज़रूरी है तो जाइए, ठीक है, अगर नहीं ज़रूरी है फिर आपको मैं बोल रही हूँ कि आप उस टाइम को भी पढ़ाई में मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद 5 बजे घर आ गए, फिर से आपने खाना खाया, आराम किया, फिर से आप 6 बजे पढ़ने बैठ जाइए, ठीक है। 6 बजे मान लीजिए आप मैथ पढ़िए, ठीक है, 6 से 7 एक घंटे मैथ पढ़िए और 7 से 7:30 हिंदी, मैं हिंदी के लिए आधा घंटा ही बोल रही हूँ, उतने में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपने हमारे चैनल को हिंदी के लिए सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत ही बेस्ट होगा, क्योंकि आपको यहाँ पर हिंदी के लिए मैं 95 दिलाऊंगी आपको, ठीक है। और आपको ज़्यादा पढ़ना भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि देखिए सिर्फ इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराऊंगी, जिससे कि आपको ज़्यादा पढ़ना भी ना पड़े और आपको जो है 98% इससे भी ज़्यादा, ठीक है, जैसा आप पढ़ोगे वैसा चीज़ मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे कंटेंट मैं दूंगी आपको जो कि एकदम स्पेशल होगा। कोई भी यूट्यूब पर कोई भी आपको ऐसे कंटेंट नहीं देगा हिंदी के लिए, ठीक है। और 7:30 से 8:30 आप केमिस्ट्री पढ़ेंगे, केमिस्ट्री के लिए भी 1 घंटा मैंने दिया है, क्योंकि ये सब जो सब्जेक्ट होते हैं टाइम ज़्यादा ले लेते हैं। आप पढ़ने बैठ जाएंगे आपको टाइम का पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। इसलिए इन लोगों को एक, एक घंटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है देना, और अगर आपके पास स्कूल का टाइम बचेगा तो उसको भी इसी में मैनेज करेंगे।
और यहाँ पर साढ़े आठ से साढ़े नौ इंग्लिश और साढ़े नौ से साढ़े दस आपको फिजिक्स पढ़ना है, ठीक है। कि मैं आपको टेंथ ट्वेल्थ दोनों की इंग्लिश की, हिंदी की सभी इम्पोर्टेंट चीज़ें दूंगी जो कि आप पढ़ेंगे। बेसिकली मैं कम से कम वर्ड में, कम से कम कंटेंट में देना चाहूँगी ताकि आप लोगों का ज़्यादा समय ना जाए। तो और उसके बाद देखिए सोना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप रात को मोबाइल मत चलाइए बहुत देर तक, ग्यारह बजे तक आपको सो जाना होगा, तभी जाके आप चार बजे उठोगे, ठीक है। टाइम से सोइए, टाइम से खाइए, टाइम से सब कुछ करना पड़ेगा। थोड़ा बहुत हो सके तो सुबह में योगा भी कर लीजिएगा ताकि आपका शरीर हेल्दी रहे, बढ़िया रहे, कोई भी दिक्कत ना हो, बीमारी भी आपको छू ना पाए। तो आशा करती हूँ कि आप सभी को ये time table बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इसको मैंने बहुत ही सोच समझ कर बनाया हुआ है। और जिसको टाइम में थोड़ा बहुत दिक्कत हो अपने हिसाब से मैनेज कर लेगा। वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी time table मिल जाए।